हे गाइस, STUDY HUB में आपका एक बार फिर से स्वागत है। देखो आज हम आपके लिए क्या लाए हैं, आज हम NCERT का ही न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो देखो आपके पास क्या है, क्वेश्चन को हम पढ़ सकते हैं यहाँ पे। What is the force between two small charge spheres. दो स्मॉल चार्ज स्फीयर्स हैं हमारे पास, उनके बीच में हमें फोर्स निकालनी है। जहाँ पे स्फीयर्स पे चार्ज है two into ten raise to minus seven coulomb, three into ten raise to minus seven coulomb, और उनके बीच की जो दूरी है, उनकी आपस में जो दूरी है, याद करो जो हम पढ़ते थे, ये एक चार्ज बॉडी है, ये दूसरी चार्ज बॉडी है, और ये उनके बीच में डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन है। ठीक है, तो हमारे पास क्या है, ये एक चार्ज है सर हमारे पास two into ten raise to minus seven coulomb, ये हमारे पास कितना है three into ten raise to minus seven coulomb, और उनके बीच में जो दूरी है that is equal to thirty centimetre. आपको पता है कोई भी यूनिट है जो आपको एस आई में यूनिट लिखना है तो आपके पास एस थ्री थर्टी सेंटीमीटर को आप लिख दोगे thirty into ten raise to minus two metre. तो सर ये वाली डायग्राम हमें वैसे भी दिख रही है कि हमें कहीं करी थी ऐसी वाली डायग्राम। तो सर ये हमें लग रहा है कि यहाँ पे जो फोर्स निकालने के लिए फॉर्मूला लगना है that is your COULOMBS_LAW वाला फॉर्मूला। तो क्लियरली हम देखो हम लिख सकते हैं since F is equal to किसके बराबर होता, one by four pi epsilon naught. इसको हम अपना क्यू वन ले लेंगे, इसको क्यू टू ले लेंगे और ये हमारे पास आर रहेगा। ठीक है, ये आर है, Q one Q two by R square यही था। सर हमें पता है one by four pi epsilon naught की वैल्यू याद करो क्या थी sir, nine into ten raise power nine. Values यहाँ से पुट करेंगे two into ten raise power minus seven, three into ten raise power minus seven, और आपके पास क्या है, इसका स्क्वायर है, ये बात याद रखना, यहाँ पे गलती मत कर देना। Three into ten raise power minus two into three, sorry thirty into ten raise power minus two, ये है आपके पास। यहाँ से देखो दिमाग में क्या करना है, सॉल्व कैसे करना है, आपने इसलिए चीज़ें मुश्किल नहीं कर देनी। Ten raise to power nine into six into ten raise to power minus fourteen ऐसे करके लिख सकते हैं हम। थर्टी इंटू थर्टी को मैं नाइन हंड्रेड लिख सकता हूँ। Ten raise to minus two into ten raise to minus two को मैं ten raise to minus four लिख सकता हूँ, यहाँ से हंड्रेड लिख सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ से six into ten raise to power मैं लिख सकता हूँ माइनस फाइव बाई हंड्रेड को मैं क्या लिख सकता हूँ, टेन रेज टू पावर टू, और इसको मैं लिख दूंगा ten raise to minus five. तो मेरे पास क्या आ जाएगा, six into ten raise to power minus five, ये माइनस टू हो जाएगा, ये प्लस फोर हो जाएगा। आपके पास जो आंसर आएगा that will be six into ten raise to power minus three newton. ठीक है, आई होप आपको पावर्स ऑफ टेंस तो आपने क्लास लेने वो अच्छे से पढ़ ली होंगी कैसे पावर्स ऑफ टेंस को सॉल्व किया जाता है। ठीक है, तो दैट्स इट। बस आपको मेन इस क्वेश्चन का मेन आपके पास कहाँ था प्रॉब्लम, ये रियलाइज करने की क्या गिवन है और क्या फॉर्मूला लगना है, कैसे हम फोर्स निकाल सकते हैं दो चार्जेस के बीच। यहाँ तक अगर आपको पता चल गया। और यहाँ पे छोटा सा कंफ्यूजन ये रहता है कि कभी-कभी हड़बड़ाहट में क्या कर जाते हैं बच्चे, सीधा R is equal to thirty into thirty यहाँ कर जाते हैं, जबकि सेंटीमीटर में है यूनिट पे ध्यान रखना, यूनिट सेंटीमीटर हमें मीटर में कन्वर्ट करना होता है। ठीक है, बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, बाकी ऐसी और भी वीडियोज़ के लिए STUDY HUB के साथ बने रहें। That's it.